है। कोर ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग वो वैसा ब्रांच इंजीनियरिंग होता है दोस्तों जो सदियों से चलता आ रहा है, ठीक है। देश आजाद होने से पहले से भी वो ब्रांचें एग्जिस्ट करती थी दोस्तों, और वो वैसे ब्रांच जो कभी बंद हो ही नहीं सकता, वो वैसे ब्रांच जिसमें कभी भुखमरी आ ही नहीं सकता, वो ब्रांच का नाम है दोस्तों civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering. ये तीन है, यानी कि एक चौथे भी होते हैं दोस्तों, उसका नाम है ईसी इंजीनियरिंग, ठीक है, जो कि यहाँ लिख देता हूँ ईसी। ईसी दोस्तों डे बाय डे और सिस्टम होते जा रही है, यानी कि ये पुराना होते गया, ठीक है। उसका रिवाइज वर्जन आ चुका है जिसका नाम है दोस्तों कंप्यूटर एंड आईटी, ठीक है। तो मैं ज़्यादा चांसेस आपको प्रेफरेंस दिलवाऊंगा कि जिसका सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट जॉब ही सपना है, गवर्नमेंट ही निकालना है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय ही बनना है, तो वो दोस्तों जो एम करेंगे वो करेंगे मेनली रूप से सिविल, मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल पे। बट जो सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है सेवेंटी टू एटी परसेंट चांस है, जो सबसे ज़्यादा हाई रहता है दोस्तों। सीटें भी देखेंगे कि कोई भी गवर्नमेंट जॉब वगैरह में। हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है अस्मित एम ट्वेंटी और मेरा नाम है दोस्तों Ashwin kumar. जो मुझे नहीं जानते हैं उसके लिए मैं बता दूं कि मैं एक्स स्टूडेंट हूं Gujarat इंजीनियरिंग का दोस्तों, और मैं काफ़ी वीडियोस बनाता हूं रिलेटेड टू Gujarat इंजीनियरिंग, ठीक है। तो जो मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल के सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि इस तरीके के कोई भी रेगुलर अपडेट आपको हमेशा मेरे चैनल के द्वारा मिलती रहे, ताकि एक गाइडेंस मिल सके दोस्तों कि किस तरीके से आपको काउंसलिंग वगैरह करना है, किस तरीके से हमें ब्रांच चूज करनी है। तो दोस्तों जो आज हम बात करने वाले हैं वो हमारा फेवरेट टॉपिक है दोस्तों कि हाउ टू चूज ब्रांच, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं दोस्तों जो कंफ्यूज में हैं कि हम किस तरीके का ब्रांच लें, हम किस बेसिस पे डिसाइड करें दोस्तों। तो मेरे ये वीडियो को अगर आप एंड तक देखते हो दोस्तों तो ऐसी कोई भी कंफ्यूजन होगी ही नहीं, आपको बिल्कुल क्लियर कट पता चल जाएगा कि हमें कौन सी ब्रांच चूज करनी चाहिए और ये हमें किस तरीके से बेनिफिशियल रहेगा दोस्तों। तो उसके लिए मेरे एंड तक वीडियो देखना होगा, उसके बाद कोई भी ऐसी डाउट नहीं होगी दोस्तों, ठीक है। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन को हिट करिए, ताकि इस तरीके कोई भी रेगुलर अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ही स्टार्ट करेंगे दोस्तों तो सबसे पहले जो मन में आता है कि काउंसलिंग के वक्त का जो सबसे मेन है, प्रिय चीज़ है, वो क्या है हमारा, तो वो है दोस्तों कि हमें किस तरीके से ब्रांच चूज करना चाहिए, ठीक है। ब्रांच ही एक ऐसी फैक्टर है दोस्तों, डिसाइडिंग फैक्टर, जो हमारे कैरियर के साथ थ्रू आउट रहता है, ठीक है। हमें college तो सिर्फ बस से सिर्फ और सिर्फ दोस्तों तीन या चार साल के लिए, अगर हम डिप्लोमा की बात करेंगे दोस्तों तो तीन साल के लिए, अगर डिग्री की हम बात करेंगे दोस्तों तो चार साल के लिए। उसके साथ जो हमारे साथ रहना है और हम जिसके साथ रहने वाले हैं वो है हमारे साथ दोस्तों ब्रांच। तो ब्रांच का अच्छे चुनाव होना बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं दोस्तों, ठीक है। तो उसके लिए हमें डिसाइड करना होगा कि कौन सी ब्रांच चूज करना होता है। वो कैसे डिसाइड होगा दोस्तों, आप बिगनर हो, आपको पता नहीं है कौन कौन सी ऐसी ब्रांच होती है। तो सबसे पहले आप दोस्तों नाम सुनो कि कौन से ब्रांच होते हैं, उसके बारे में डिटेल्स जानो और कौन से college का कौन से ब्रांच है जो स्पेसिफिक है वो आपको जानना चाहिए, वो ऐसी बातें बताऊंगा दोस्तों। तो सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि जो मैंने रखा है दोस्तों वो है कंप्यूटर इंजीनियरिंग, उसका ही दूसरा नाम है दोस्तों CS engineering, computer science engineering, और सिंपली दोस्तों जो Gujarat काउंसलिंग के अंदर बोला जा रहा है उसको कंप्यूटर इंजीनियरिंग बोलते हैं, ठीक है। जो दूसरा है दोस्तों IT engineering, information and technology. तीसरी है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग। चौथा है इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग। जो पांचवा है दोस्तों केमिकल इंजीनियरिंग। छठे नंबर है दोस्तों जो है सिविल इंजीनियरिंग। उसी तरीके के हैं mechanical engineering, electrical engineering, automobile engineering, metallurgy engineering, biomedical engineering, textile engineering, power electronics engineering, plastic engineering and rubber engineering. ये सब का नाम होना जरूरी मांगता है दोस्तों, ये आप लोग को नाम जानना पहले जरूरी है। और भी ऐसे कोई छोटे ब्रांच होंगे जो यहाँ पे हो सके मैं नहीं लिख पाया हूँ, वो भी ब्रांच होते हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे एक डिटेल्स मैं बताना चाहता हूँ ये सब सारी ब्रांच के बारे में। चूज करने से पहले क्या मन में ऐसी बातें रखनी चाहिए। सबसे पहली बात दोस्तों, अगर आप शौकीन हैं गवर्नमेंट जॉब का, आपको चाहिए कि किसी ना किसी तरीके से मुझे गवर्नमेंट एम्प्लॉय ही बनना है, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों जो आपको ब्रांच चूज करनी होगी वो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आज के समय का वो है मेनली रूप से सिविल इंजीनियरिंग, ठीक है। सिविल ही वो वैसी ब्रांच है जहाँ पे जो मास रिक्रूटर होते हैं, यानी कि मास में यानी कि जो गवर्नमेंट जॉब भर्ती हो रही है, गवर्नमेंट जॉब निकल रहे हैं दोस्तों, वो है सिर्फ और सिर्फ सिविल इंजीनियरिंग, ठीक है। उसके पहले एक और बातें आपको जानना जरूरी है दोस्तों, वो है आपके लिए कोर ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग क्या होता है। कोर ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग वो ऐसा ब्रांच इंजीनियरिंग होता है दोस्तों जो सदियों से चलता आ रहा है, ठीक है। देश आज़ाद होने से पहले से भी वो ब्रांचें एग्जिस्ट करती थी दोस्तों, और वो वैसे ब्रांच जो कभी बंद हो ही नहीं सकता, वो वैसे ब्रांच जिसमें कभी भुखमरी आ ही नहीं सकता, वो ब्रांच का नाम है दोस्तों civil engineering, mechanical engineering, electrical engineering. ये तीन है, यानी कि एक चौथे भी होते हैं दोस्तों, उसका नाम है ईसी इंजीनियरिंग, ठीक है, जो कि यहाँ लिख देता हूँ ईसी। ईसी दोस्तों डे बाय डे और सिस्टम होते जा रही है, यानी कि ये पुराना होते गया, ठीक है। उसका रिवाइज वर्जन आ चुका है जिसका नाम है दोस्तों कंप्यूटर एंड आईटी, ठीक है। तो मैं ज़्यादा चांसेस आपको प्रेफरेंस दिलवाऊंगा कि जिसका सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट जॉब ही सपना है, गवर्नमेंट ही निकालना है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय ही बनना है, तो वो दोस्तों जो एम करेंगे वो करेंगे मेनली रूप से सिविल, मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल पे।
बट जो सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है 70 टू 80 परसेंट चांस है, जो सबसे ज़्यादा हाई रहता है दोस्तों, सीटें भी देखेंगे कि कोई भी गवर्नमेंट जॉब वगैरह में तो वो सिविल का रहता है, ठीक है। यहाँ से एक डिटेल आपको मिल जाएगा दोस्तों, पढ़ने के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो civil engineering is very easy subject, क्योंकि जो हम देखते हैं वही तो चीज़ें पढ़ते हैं। हमें जो चीज़ें पढ़ना है वो रियली एग्जिस्ट करता है, इसीलिए हम चीज़ें पढ़ते हैं। अगर रियली एग्जिस्ट नहीं करता तो चीज़ें हम बिल्कुल पढ़ते ही नहीं। ऐसी ब्रांच है दोस्तों, वो है सिविल इंजीनियरिंग। अब बात करेंगे मैकेनिकल इंजीनियरिंग की, तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग बनने के लिए दोस्तों आपके पास सिर्फ और सिर्फ ड्राइंग की स्किल होनी चाहिए, जो एक बेसिक्स लेवल पे आना चाहिए दोस्तों। अगर आपके पास ड्राइंग की बेसिक्स स्किल है तो आप बिल्कुल दोस्तों एग्जिस्ट करोगे, यानी कि एक अच्छे मैकेनिकल इंजीनियर बनोगे, ठीक है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग से दोस्तों जो इंटर रिलेटेड ब्रांच है उसका नाम है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग। ऑटोमोबाइल की इंजीनियरिंग की विशेषता है दोस्तों कि पहले से जो चार सेमेस्टर तक होता है, automobile and mechanical engineering is almost same. यहाँ पे कोई भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट अलग नहीं होते हैं। बट फिफ्थ सेमेस्टर ऑनवर्ड जो ऑटोमोबाइल की और जो मैकेनिकल की दोस्तों सब्जेक्ट थोड़े बढ़ते चले जाते हैं, ठीक है। ये अपना ही चला जाता है और ये अपना ही चला जाता है। बट अगर आप छोटे संस्था से यानी कि कोई लोकल गवर्नमेंट कॉलेज से आप पढ़ाई करते हो और आप चाहते हो कि मैं ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग करूँ, तो मेरा प्रेफरेंस रहेगा दोस्तों कि एज ए कंसिडरेशन मैकेनिकल को दिया जाए। अगर आप वाकई में अच्छा हो तो ऑटोमेशन आप ले लेना मास्टर में डिग्री करने के लिए, ठीक है, क्योंकि आपके लिए मास्टर वाली चॉइस अवेलेबल रहेगी। बट प्रेफरेंस इज योर्स, ठीक है। मेरा काम है बताना, आपको जो अच्छा लगेगा वही डिसाइड करना, ठीक है। But as compare to automobile and mechanical जो हमारी इंडस्ट्री डिमांड करती है दोस्तों, अगर मैं ऑटोमोबाइल लेके अगर ऑटोमोबाइल की ऑटोमोबाइल बारे चीज़ें अगर बारीकी से समझोगे जानोगे तो काफ़ी डिमांड रहेगी। But as compare to market demand जो दोस्तों ऑटोमोबाइल से ज़्यादा है मैकेनिकल की, ठीक है। जॉब जो ईजिली मिलेगा आपको दोस्तों मैकेनिकल से मिलेगा, ठीक है, और ऑटोमोबाइल से थोड़ी कम मिलेगी, ठीक है, यही रियलिटी है। बट दोनों के बारे में आपको डिफरेंस जानने को मिला। दोस्तों अगर हम बात करेंगे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, तो वहाँ भी दोस्तों जो आपको पढ़ने को आता है वो है मेनली रूप से जो जितने भी के वी एल, के सी एल, जितने इलेक्ट्रिसिटी सर्किट वगैरह पढ़ेंगे दोस्तों, वो होता है electrical engineering. As compare to civil and mechanical, electrical is somewhat higher than that of civil and mechanical. तो आपको पता नहीं चला मैंने क्या बोला, ठीक है। तो मैं सिंपली यही बोलना चाहता हूँ कि सिविल और मैकेनिकल के कंपैरिजन में इलेक्ट्रिकल थोड़ा टफ होता है। टफ इसलिए होता है क्योंकि इसमें चीज़ें पढ़नी पड़ती है, समझनी पड़ती है, तब जाके सर्किट सॉल्व होता है। और सिविल वाले क्या है, ऐसे ही जो मन में आ रहा है लिख देंगे तो भी वो पास हो जाएंगे। बट आपको लिखने के लिए समझना ज़रूरी है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन आना ज़रूरी है। अब इलेक्ट्रिकल से जो निकल के आया दोस्तों टूट के, वो दो ब्रांच बोल सकते हैं, ठीक है। पहला है ईसी और दूसरा है दोस्तों आईसी।
अगर आप ईसी एंड आईसी लेने की सोच रहे हो तो वो दोस्तों यहाँ से आया इलेक्ट्रिकल से, तो इलेक्ट्रिकल को एज ए कंसिडरेशन ले सकते हो, ठीक है। आईसी यानी कि ये नया ब्रांच है, यहाँ पे दोस्तों नंबर ऑफ सीटें भी कम होती है और यहाँ पे उतनी प्लेटफॉर्म भी नहीं है अभी तक, ठीक है। market इसको एक्सेप्ट कर ही नहीं रही है, इंडियन market है वो कोर ब्रांच को तो प्रेफरेंस दे ही नहीं रही है, तो आप इस ऐसे ब्रांच में ले लोगे तो जितनी आपकी ग्रोथ रेट होनी चाहिए उस टाइप का ग्रोथ रेट देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। तो दोस्तों आपका प्रेफरेंस रहेगा कि अगर इलेक्ट्रिकल नहीं लेके आईसी ले रहे हो तो मेरा मानना है कि आपके पास अगर चॉइसेस है तो आईसी या ईसी के जगह पे आप क्या ले लोगे, इलेक्ट्रिकल। अब बात करेंगे दोस्तों कि सिर्फ और सिर्फ आपको placement ही चाहिए after completion of your graduation course, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ मैं एक ही सजा दूंगा, एक ही सजेशन दूंगा दोस्तों, आप कंप्यूटर या आईटी कर लो। कंप्यूटर या आईटी में कोई अंतर नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक ही अंतर है कि थोड़े बहुत जो इन डेप्थ नॉलेज है, यानी कि हर तरीके से जो चीज़ें हम पढ़ते हैं वो है कंप्यूटर पढ़ते हैं, पूरे जीरो से लेके एंड तक कर देते हैं, ठीक है। बट आईटी भी somewhat similar than that of CSE, ठीक है। सीएसई के कंपैरिजन में या तो मोस्टली सिमिलर ही है। placement की बारी आएगी दोस्तों तो दोनों के दोनों एक ही सीट पे एक ही placement के लिए बैठेंगे, ठीक है, और इनका placement होना तय है। अगर मान लिया जाए किसी कारण गलती से इनकी placement नहीं होती है तो भी दोस्तों degree कंप्लीट करने के बाद उनका college मैटर नहीं करता है कि वो किस college से हैं, सिर्फ और सिर्फ ये मैटर करता है कि उन्होंने ब्रांच क्या चूज किया। तो यहाँ भी बात आती है ईसी की कि कुछ कुछ स्टूडेंट होते हैं जिनका रहता है नहीं मैं तो ईसी ही लूँगा, तो मेरा सजेशन रहेगा कि you will go for IT and CSE, क्योंकि दोस्तों जो market है यानी कि Gujarat की market वो एज ए ईसी इंजीनियर आपको एक्सेप्ट नहीं कर रही है, ठीक है। यानी कि इनकी demand day by day day by day कमता चला जा रहा है, ठीक है। क्वालिटी इंजीनियर की रिक्वायरमेंट या नीड यहाँ भी है, बट एज ए इंजीनियर या एज ए इंजीनियरिंग आप करते हो तो क्वालिटी पे नहीं फोकस करते हो, सीधे क्वांटिटी पे करने लग जाते हो, तो प्रॉब्लम वहाँ है, ठीक है। तो मेरा यही सजेशन रहेगा, if you are aiming for EC engineer then I will suggest you to go to CSE and IT engineering, ठीक है, क्योंकि इसकी placement ऑलमोस्ट सभी कॉलेजेस में हंड्रेड परसेंट है, जहाँ नहीं है वहाँ भी एट्टी परसेंट है, और किसी कारण से अगर आपको नहीं भी होती है तो ऑफ कैंपस आपको कहीं ना कहीं जॉब मिल जाएगा, जो कि मिनिमम पंद्रह से बीस हज़ार का तो होगा ही होगा, ठीक है। बट कुछ कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं एक्सेप्शनल केसेस जिनको हायर स्टडीज़ करने जाना होता है, वो इनसे भी जाके करते हैं आगे, ठीक है। बट सिर्फ और सिर्फ आपका हायर स्टडीज़ ही रहेगा, then I will suggest you accept और you will go for EC engineering, ठीक है। अगर आपको हायर स्टडीज़ करना ही करना है, मस्ट है, रिक्वायर्ड है कि degree या डिप्लोमा करने के बाद मैं मास्टर करूंगा, then I will suggest you will go for EC engineering, ठीक है। बट आपका चॉइसेस रहेगा placement, then I will suggest you will go for CS and IT.
और जो दूसरे जो ब्रांच बच जाते हैं दोस्तों, chemical engineering, chemical engineering and metallurgical engineering. Demand wise देखें दोस्तों तो जो केमिकल इंजीनियरिंग की डिमांड है वो ज़्यादा रहेगी, ठीक है। केमिकल इंजीनियरिंग कुछ ही ऐसे कॉलेजेस में चलती है केमिकल इंजीनियरिंग, ठीक है। मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग की बात करेंगे दोस्तों तो इसके कंपैरिजन में वो अच्छी ब्रांच ऐसी मानी जाती है, देखा भी जाता है और रियलिटी भी है, क्योंकि जो मेटलर्जी में स्टूडेंट रहेंगे वो उतने कॉप अप करने वाले स्टूडेंट नहीं होते एज कंपेयर टू केमिकल, ठीक है। केमिकल दोस्तों आपके एलडी कॉलेजेस में चलता है। मेटलर्जिकल की बात करेंगे दोस्तों तो गांधीनगर में चलता है, ठीक है, जीईसी गांधीनगर में। बायोमेडिकल की बात करेंगे तो ये भी जीईसी गांधीनगर के अंदर है। जितना बायोमेडिकल नाम सुन रहे हो वो हंड्रेड परसेंट बायो से चीज़ें रिलेट नहीं होती है। जो रिलेट होता है दोस्तों वहाँ पे भी इलेक्ट्रिकल यानी कि आईसी से थोड़ा ये ब्रांच इंटर रिलेटेड माना जा सकता है, ठीक है। यहाँ पे आईसी की चीज़ें ज़्यादा देखने को मिलेगी और ये हंड्रेड परसेंट बायोमेडिकल की चीज़ें लाइन नहीं है, पर उसकी थोड़ी लाइन जाती है या थोड़ी बहुत उसकी चीज़ें पढ़ने को आती है। ये उतनी अच्छी मैं प्रेफरेंस नहीं दिलवाऊंगा आपको, ठीक है, क्योंकि अगर ये लेना है तो आप इलेक्ट्रिकल ले लो, वही मेरा सजेशन रहेगा। टेक्सटाइल की बात करेंगे दोस्तों तो जो मेनली रूप से एलडी कॉलेज फेमस है वो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों टेक्सटाइल के लिए ही फेमस है। तो अगर आपका मानना है कि टेक्सटाइल लेना है तो बिल्कुल लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ से टेक्सटाइल की placement है और टेक्सटाइल के लिए ही ओरिजिनेट हुआ था दोस्तों एलडी कॉलेज। तो textile in LD college is best, ठीक है। दो कॉलेज इसमें चलते हैं, एक एमएसयू में और दूसरा एलडी में, पर एलडी में आपको मिलता है तो आप जाना, क्योंकि एमएसयू से भी ज़्यादा मैं वेटेज देता हूँ एलडी को, क्योंकि एलडी जो लालजी दलपत भाई थे दोस्तों वो फेमस थे, वो एज ए टेक्सटाइल इंजीनियर ही, ठीक है। अब बात करेंगे पावर इलेक्ट्रॉनिक्स की। पावर इलेक्ट्रॉनिक्स नाम का एक ब्रांच है जो कि विश्वकर्मा कॉलेज में चल रहा है दोस्तों। इसकी भी सबसे लो कट ऑफ है जो विश्वकर्मा में वो है पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है। If you are aiming for power electronics then I will suggest you will go for EC and EC and electrical, ठीक है। क्योंकि दोस्तों जो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स है ये लिमिटेड स्कोप वाली ब्रांच है, यानी कि इसमें आप मास्टर कर सकते हो। अगर आपका एमिंग सिर्फ और सिर्फ मास्टर है तो ये अभी बैचलर भी कर सकते हो, ठीक है। बट अगर आपको इसके बाद जॉब चाहिए तो यहाँ से जॉब लेना टफ काम हो जाएगा एज कंपेयर टू इलेक्ट्रिकल। अगर आप ये लेते हो उससे अच्छा है कि इलेक्ट्रिकल लो, इलेक्ट्रिकल लेने के बाद पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में मास्टर कर लो। बट आपका स्टार्टिंग से ही पता है कि मुझे मास्टर करना ही करना है, then I will suggest you will go for power electronics, ठीक है। अब बात आती है दोस्तों plastic and rubber. Plastic and rubber दोस्तों बहुत ही यहाँ पे माना जाएगा एलडी का फेमस ब्रांच है, यानी कि ऐसा भी सुनने को आता है कि यहाँ के एक स्टूडेंट को दो placement मिलती है, ठीक है। अगर आपका वाकई में इंटरेस्ट है रबर या प्लास्टिक तो बिल्कुल जाइए, नाम सुन के बिल्कुल मत डरिए, नाम सुन के बिल्कुल मत नेगलेक्ट करिए, मैं प्लास्टिक करके कहाँ जाऊँगा, कौन देखेगा मुझे, कौन क्या करेगा। बट दोस्तों हकीकत यही है कि यहाँ पे जो प्लास्टिक या रबर करते हैं उनकी placement एक नहीं दो दो रहते हैं दोस्तों, ठीक है। तो placement वाइज देखा जाए, placement वाइज तो दोस्तों रबर एंड प्लास्टिक का काफ़ी हाई है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें, जितना हो सके ये चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें दोस्तों, ताकि इस तरीके का कंटेंट मैं और भी ला सकूं। और आई होप गाइज यहाँ पे चीज़ें आपको काफ़ी क्लियर हो गई होगी कि किस ब्रांच का पर्पस क्या होता है, हमें क्यों लेना चाहिए। तो ओके, थैंक यू गाइज, अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियोज़ में। तो उसके लिए जितना हो सके दोस्तों चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करें।